हेलो नमस्ते, मेरा नाम Shashank Trivedi है और ये geomorphology सीरीज़ का तीसवां वीडियो है। आज का हमारा शीर्षक है Channel Morphology जलधारा आकारिकी। इस वीडियो में जो Slides प्रस्तुत की गई हैं लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अगर मेरे से पढ़ाने में कोई मिस्टेक हो जाती है, गलती हो जाती है तो आप करेक्ट कर दीजिए दोबारा से कमेंट में लिख के और बता दीजिए मैंने कहाँ गलत बोल दिया था। तो अब हम लोग जानते हैं भू जलधारा भू आकारिकी या Channel Morphology के बारे में। पिछले वीडियो में हम लोगों ने ड्रेनेज मॉर्फोमेट्री के बारे में पढ़ा। ड्रेनेज सिस्टम को हम लोग जान चुके हैं, बहुत सारी नदियों का तंत्र और जो ड्रेनेज basin होता है, बहुत सारी नदियों के तंत्र से जो मैदान का निर्माण होता है उसकी मॉर्फोमेट्री के बारे में कौन-कौन सी मैथमेटिकल इक्वेशंस हैं उनको हम लोगों ने जाना है, कौन-कौन से इंडेक्सेस हैं, है ना। अब हम लोग बात करते हैं Channel Morphology की। अगर उसी ड्रेनेज सिस्टम की कोई एक नदी को उठा लें या कोई सरिता को, कोई छोटी सी धारा को, जलधारा को, चैनल को उठा लें, उस जलधारा के अंदर कौन-कौन सी जो है स्थलाकृतियाँ हैं, उसकी कौन-कौन सी खासियत खा, खास बातें हैं और उसे क्या-क्या चीज़ें इम्पैक्ट करती हैं, समय के साथ वो कैसे अपने आप को बदलती है और क्या-क्या चीज़ें उसे प्रभावित कर रही हैं, तो उन सारी चीज़ों को हम लोग Channel Morphology के अंतर्गत पढ़ते हैं। तो हम लोग इंट्रोडक्शन में जान सकते हैं कि चैनल क्या होता है। चैनल क्या होता है इन फिजिकल geography, a channel is a type of landform consisting of outline of a path of relatively shallow और नैरो बॉडी ऑफ फ्लूइड। ठीक है ना, कोई बड़ी चीज़ नहीं जो मैंने बोला। कोई भी ऐसी जो है नदी का, कोई भी नदी की ट्रिब्यूटरी या नदी की सहायक नदी जो होती है, बड़ी नदी की, या बड़ी नदी को भी हम लोग बोल सकते हैं एक तरीके से जलधारा, लेकिन वो बहुत बड़ी जलधारा हो जाएगी। नॉर्मली यहाँ पे हमारा जलधारा का लेना देना उस बात से है जो पर्वतीय क्षेत्रों से निकल के आती हैं या मैदान में कुछ छोटी मोटी नदियाँ होती हैं जो बड़ी नदियों से मिल जाती हैं, उनकी सहायक नदियों का काम करती हैं, वो जलधाराएँ होती हैं, वही चैनल कही जाती हैं। ठीक है ना। अब Channel Morphology में हम लोग क्या पढ़ते हैं? Channel Morphology में हम लोग बोलते हैं नॉर्मली क्या डिस्क पढ़ते हैं कि जो चैनल है उसके शेप के बारे में पढ़ते हैं, उसका शेप कैसा है, है ना, और समय के साथ उसके शेप और डायरेक्शन में क्या परिवर्तन आ रहा है, इन चीज़ों को हम लोग पढ़ते हैं। अगर हम लोग इस वीडियो की बात करें तो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं चार चीज़ें चैनल के बारे में। सबसे पहले हम लोग जानेंगे Channel Geometry के बारे में, चैनल की ज्यामिति क्या है, है ना, Fluid Dynamics क्या है, जो चैनल में तरल बह रहा है, पानी बह रहा है, उसकी गतिकी के बारे में जानेंगे, उसको कौन-कौन सी चीज़ें प्रभावित करती हैं। फिर जानेंगे Channel Bed Topography, जो जलधारा की जो तली होती है उसमें कौन से प्रकार की स्थलाकृतियों का निर्माण होता है। और फिर जानेंगे channel types and pattern, channel के कौन-कौन से टाइप्स होते हैं कौन-कौन से पैटर्न होते हैं डिज़ाइन के बारे में, जैसे हम लोगों ने ड्रेनेज सिस्टम के बारे में जाना था, तो हम लोग इसके बारे में अब बात करते हैं। सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि चैनल को प्रभावित क्या-क्या करता है। भाई दो प्रकार के वेरिएबल्स होते हैं, एक होते हैं स्वतंत्र इंडिपेंडेंट वेरिएबल और होते हैं दूसरे डिपेंडेंट वेरिएबल। अगर हम लोग बात करें किसी भी इंडिपेंडेंट वेरिएबल की, तो चैनल कहाँ पे बह रही है, जिस ज़मीन पे बह रही है उसकी geology कैसी है, है ना, उसका क्लाइमेट कैसा है, जलवायु वहाँ पे कैसी है, और ह्यूमन इंटरेक्शन उसके साथ कैसा है ना, जन, जनता ज़्यादा है या कम है, कोई बड़े शहर के पास में है या किसी जंगल में है, है ना, निर्जन इलाके में। अब उदाहरण के तौर पे क्लाइमेट उठा लें तो क्लाइमेट डिसाइड करता है कि सेडिमेंट सप्लाई कैसा होगा। नदी में सेडिमेंट सप्लाई कैसे पता चलेगा? भाई वेदरिंग और इरोजन पूरा क्लाइमेट पे डिपेंड करता है, वही सेडिमेंट का सप्लाई सप्लीमेंट होते हैं, है ना। तो सेडिमेंट सप्लाई, स्ट्रीम डिस्चार्ज कितना पानी उससे आएगा, मान लो जलवायु सूखी है तो पानी कम होगा, एरिड है अगर मान लो ह्यूमिड है, है ना, गीली क्षेत्र है जहाँ पे बरसात ज़्यादा होती है, स्ट्रीम में डिस्चार्ज ज़्यादा होगा, जल ज़्यादा होगा। और वेजिटेशन, वेजिटेशन ज़ाहिर सी बात है क्लाइमेट पर ही पूरा डिपेंड करता है, जैसी जलवायु होगी वैसी ही वनस्पति होगी, है ना। तो ये तीन चीज़ें मिलके डिसाइड करती हैं किसी चैनल को, उसकी गहराई कैसी होगी, है ना, उसकी चौड़ाई कैसी होगी, ढाल कैसा होगा, तली में जो मलबा है सेडिमेंट उनका आकार कैसा होगा, बेड फॉर्म कैसा होगा, है ना। ये सारी चीज़ें डिसाइड करती हैं, ये जो है जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल होते हैं ये सारे डिसाइड करते हैं कि चैनल के बारे में। ये हो गया हम लोग बेसिकली चीज़ों के बारे में बस समझने की बात थी एक। हम लोग बात करते हैं फैक्टर अफेक्टिंग Channel Morphology, कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो Channel Morphology को इम्पैक्ट करते हैं। ये चैनल को कौन कौन सी फैक्टर थे प्रभावित करने वाली चीज़ें थी, हम लोग बात कर रहे हैं कि कौन कौन सी आकारिकी को प्रभावित करते हैं। सबसे पहला डिस्चार्ज है, कैसा डिस्चार्ज हो रहा है, कितने वॉल्यूम में वाटर आ रहा है, वो चैनल की जो है Morphology में इम्पैक्ट करेगा, चैनल का डिज़ाइन कैसा होगा। पानी जो आ रहा है उसकी गति कितनी है, वेलोसिटी कैसी है, वो भी डिसाइड करेगा उसकी आकारिकी को। लिथोलॉजी, जिस नदी जो चैनल है वो जिस ज़मीन पर बह रही है उसकी संरचना कैसी है, कठोर चट्टानें कि मुलायम चट्टानें हैं, जल्दी से उनका अपरदन हो जाएगा या देर में होगा। और लोड, कितना उसमें लोड है नदी में, कितना मटेरियल है जो अपरदन करके नदी ला रही है, है ना। और वो तीन टाइप का होता है लोड, घुला हुआ और सस्पेंडेड और बाकी जो आगे जानते हैं उसको हम लोग स्पेशल जानेंगे अभी। हम लोग अब बात करते हैं Channel Geometry की, जो हम लोगों ने चार पॉइंट पढ़ने वाले थे वो तो फैक्टर अफेक्टिंग हो गए, कौन कौन से फैक्टर हैं जो Morphology को इफेक्ट कर रहे हैं। हम लोग बात करते हैं Channel Geometry की, जो चैनल होती है उसकी ज्यामिति कैसे डिसाइड होती है। उसके चार प्रमुख चीज़ें हैं जो असल में इंडेक्सेस हैं, जिन जिनको हम जान के पता लगाते हैं चैनल की जियोमेट्री और चैनल के बिहेवियर के बारे में।
सबसे पहला है Thalweg. Thalweg का मतलब होता है कि कोई भी देखो नदी होगी, कोई भी स्ट्रीम होगी, चैनल होगा, उस चैनल के का एक सबसे गहरा वाला बिंदु होगा, है ना। अगर क्रॉस सेक्शनल प्रोफाइल को देखें, अगर हम लोग चैनल को यहाँ से उधर से क्रॉस करें, पार करें, आर पार पार करें, तो बीच में सबसे गहरी नदी का या चैनल का सबसे गहरा हिस्सा होगा, है ना, पर्टिकुलर कहीं पे इलाके में। तो वो जो सबसे गहरा इलाका होगा, बिंदु होगा या ज़मीन सबसे गहरी गहरा होगा जहाँ पे पानी सबसे ज़्यादा होगा, उस गहरे बिंदु से मिलाने वाली जितनी रेखाएँ होंगी, जहाँ से नदी शुरू हुई है वहाँ से लेके नदी के मुख तक, ये जो पूरा जो लॉन्गिट्यूडनल जो जो पथ होगा, उसका रास्ता होगा, उसका जो सबसे गहरी बिंदु को मिलाने वाली रेखा होगी उसे हम लोग Thalweg बोलेंगे, है ना। यही जब दो देशों के बीच में अगर वो निकलती है कोई नदी और इंटरनेशनल बाउंड्री होती है, तो Thalweg इंटरनेशनल बाउंड्री का काम काम भी करता है। तो ये Thalweg होता है, अभी फोटो दिखाएंगे आप लोग जान जाएंगे। आता है Sinuosity क्या होता है। Sinuosity का मतलब ये है कि it is the ratio of stream length and valley length. भाई कोई भी स्ट्रीम है वो उसका उसकी लेंथ अलग होगी और जो वो अपनी घाटी का निर्माण करे है उसकी लेंथ अलग होगी। तो घाटी जो स्ट्रीम की लेंथ लंबाई, जो जो चैनल की लंबाई है उसका भाग दे दें अगर हम लोग घाटी की लंबाई में, तो Sinuosity निकल के आ जाता है, ठीक है ना, ये एक अनुपात होता है। Radius of Curvature, अगर मैदानी क्षेत्र में है और नदी मिएंडर बना के बह रही है, सांप के तरीके बह के आ रही है, तो सपोज एक मिएंडर है, एक ये कर्व है नदी का, उस कर्व की जो रेडियस होगी या, या उस कर्व से मिलाने वाला एक काल्पनिक वृत्त खींचें और उस वृत्त की जो रेडियस होगी, जो त्रिज्या होगी, उसे हम लोग Radius of Curvature बोलते हैं, ठीक है ना। और इन सब चीज़ों के बारे में मैंने इसको डिटेल में लिख दिया, आप जाके दोबारा से पढ़ सकते हैं। Channel Gradient क्या होता है, चैनल का ढाल क्या है, चैनल ऊपर से आ रहा है पहाड़ से और मैदान में जाके कहीं पे किसी नदी से मिल गया या किसी जो है डेल्टा तक पहुंच गया, तो एक ऊंचाई होगी, एक, एक ढाल होगा। उस ढाल क्या है, चैनल का ग्रेडियंट क्या है, ये डिसाइड करता है कितना डिस्चार्ज आ रहा है नदी में, कितना नदी इरोजन कर रही है। ये सारे जो है इंडिकेटर्स हैं जो Channel Geometry को डिसाइड करते हैं। उदाहरण के तौर पे Thalweg, आप देख रहे हैं कि ये चैनल है, इस चैनल के बीच में सबसे गहरा बिंदु है, तो सबसे गहरे बिंदु को मिलाने वाली जो काल्पनिक रेखा है काले कलर की आप देख रहे हैं, ये चैनल का कहा जाएगा Thalweg. यही इंटरनेशनल बाउंड्री काम करता है। अगर किसी भी देश से, दो देशों के बीच से कोई नदी निकल रही है, ऐसा हमें साउथ ईस्ट एशिया में बहुत सारे देश मिल जाते हैं और यूरोप में भी। अगर हम लोग बात करें Sinuosity की, तो ये जो है असल में वैली है, जो आप बड़ी सा इला, इलाका देख रहे हैं, बड़ा, ये जो बड़ा इलाका है ये पूरा वैली है, घाटी है नदी की, इसी चैनल की घाटी है। और ये जो बीच में डार्क कलर का देख रहे हैं आप, ये जो है असल में चैनल बह रही है। तो ये चैनल की लंबाई और घाटी की लंबाई, इन दोनों के बीच का जो अनुपात होगा वही कहा जाएगा जो है Sinuosity, है ना।
Radius of Curvature की बात की जाए तो ये नदी बह के आ रही है ना, और कर्व बना रही है ना, एक वक्र का निर्माण कर रही है, मेंडर का निर्माण कर रही है, है ना, विसर्प का। अब यहाँ पे एक काल्पनिक वृत्त खींच दिया गया है जो इसके मेंडर से होके गुजर रहा है और उसकी जो त्रिज्या कही गई, जो Thalweg से टकरा के जा रहा है, तो वो उसकी त्रिज्या कही जाएगी, है ना, Radius of Curvature कहा जाएगा। ये आपके सामने तस्वीर है, आप दोबारा से देख सकते हैं जाके। Fluid Dynamics की बात करते हैं कि जो तरल है उसकी गतिकी क्या है, कौन-कौन सी फैक्टर्स हैं जो इम्पैक्ट डालते हैं, प्रभावित करते हैं उसकी तरल गतिकी को, मतलब कि जो उसमें जल बह के आ रहा है उसकी गति को और उसके इम्पैक्ट को, है ना। तो सबसे इम्पैक्ट इम्पोर्टेंट चीज़ है ग्रेडियंट। किसी भी चैनल का जितना ज़्यादा ढाल होगा उसमें Fluid Dynamics उतना ही ज़्यादा होगा, उतना तेज़ पानी आएगा नीचे अगर जितना ढाल होगा चैनल में, है ना। दूसरी चीज़ वृत्त, चैनल की चौड़ाई जितनी ज़्यादा होगी उसमें पानी उतना कम गति से बहेगा, वेलोसिटी कम हो जाएगी। क्यों? क्योंकि रफनेस बढ़ जाएगी। तीसरी चीज़ है रफनेस। रफनेस का मतलब ये है कि नदी का, नदी में जो जल है उसमें जल का कितना प्रतिशत पानी ज़मीन की तली से टकरा रहा है। सपोज़ कोई भी मान लो एक नदी है, मान लो नदी बहुत चौड़ी है, तो नदी का ज़्यादातर जो पानी है वो ज़मीन से टकराएगा और उसके किनारों से टकराएगा। तो दोनों से जब टकराएगा पानी, जित ज़्यादा मात्रा में अगर आयतन का जो जल होगा वो तली से टच में रहेगा तो घर्षण ज़्यादा लगेगा, घर्षण ज़्यादा लगेगा तो गति हो जाएगी कम। तो ये हो गया उसकी रफनेस, है ना। और चौथी चीज़ है डिस्चार्ज। नदी में कितना जल का डिस्चार्ज होगा। कोई भी नदी में जो डिस्चार्ज होता है वो वृत्त मल्टीप्लाई डेप्थ मल्टीप्लाई वेलोसिटी का अनुपात होता है। जितनी ज़्यादा चौड़ाई हो और उसकी जो है गहराई और उसकी वेलोसिटी। देखिए वेलोसिटी कम होगी अगर चौड़ाई ज़्यादा होगी, लेकिन चौड़ाई अगर ज़्यादा है तो कम वेलोसिटी में भी डिस्चार्ज तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि चौड़ाई बहुत ज़्यादा हो गई, मलबा ज़्यादा जो है आइटम ज़्यादा बहेगा जल, है ना। और सेडिमेंट्स, सेडिमेंट तीन टाइप का होता है। सेडिमेंट का जो है डिपॉजिट, सेडिमेंट कितना लेके आ रही नदी। कोई भी नदी अगर सेडिमेंट ऊपर से लेके आएगी मलबा, है ना, तो क्या होगा, जब लेके आएगी तो नदी में ग्रेविटी बढ़ जाएगी जल की। क्यों? क्योंकि जल, जल में मलबा अगर बह के आ रहा है तो जाहिर सी बात है जल का भार, भार बढ़ जाएगा। तो बार भार बढ़ने से क्या होगा, उसकी गति में गति भी बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि ज़्यादा मलबा, चूँकि ग्रेडियंट ज़्यादा मिल रहा है और जितना ज़्यादा वजन होगा उतना ग्रेविटी ज़्यादा लगेगी, है ना। तो ये ग्रेविटी बढ़ने से, सेडिमेंट की मात्रा बढ़ने से स्पीड बढ़ जाती है। डिपेंड करता है किस प्रकार का सेडिमेंट है। अगर सॉल्यूशन है, अगर पूरी तरीके से मलबा घिला, घुला हुआ है किसी भी नदी में, तो उसकी प्योर ग्रेविटी बड़ी होगी और ज़्यादा स्पीड मिलेगी।
अगर सस्पेंशन है, मान लो तैरते हुए कंडीशन में मलबा चल रहा है, तो स्पीड थोड़ी सी कम हो जाएगी सॉल्यूशन की तुलना में। लेकिन अगर अगर बेड लोड ज़्यादा है, अगर बड़ा बड़ा टुकड़ा कंकड़ पत्थर लेके आ रही नदी पहाड़ से और उसकी तली में बेड लोड ज़्यादा है, जिसे वो बहाने में उसे ज़्यादा मेहनत करनी पड़ रही है, तो नदी की स्पीड थोड़ी सी कम हो जाएगी। ये ध्यान देने वाली बात है। तो ये हो गया Fluid Dynamics, ठीक है ना। अब बात करते हैं Channel Bed Topography की। थोड़ा सा लाइट कलर में मेरे साथ टाइप हो गया है ये Channel Bed Topography की। Channel Bed Topography का मतलब ये है कि जो चैनल की तली होगी उस तली में किस प्रकार की टोपोग्राफी का निर्माण हो रहा है, किस प्रकार की आकृति का निर्माण हो रहा है। तो जब चैनल तैर रहा हो, बह रहा होता है और सपोज मैदानी क्षेत्र है, वहाँ पे चैनल बह रहा है और एक मिएंडर का निर्माण कर रहा है, तो क्या होगा मिएंडर में, क्या होगा एक जो है विसर्प में, तो जो विसर्प का बाहरी क्षेत्र होगा, है ना, नदी मान लो बह के आ रही है और ऐसे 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 करके बह के आ रही है, तो जो ऊपर जो जो बाहरी कर्व होगा, या ये बाहरी कर्व नीचे वाला या ऊपर वाला बाहरी कर्व, तो इन दोनों कर्व में क्या होगा, इसे बोलेंगे इरोडिंग बैंक। यहाँ पे अपरदन होगा, नदी का इस वाले हिस्से में अपरदन होगा, और इसके जो नीचे वाला हिस्सा होगा, ये जो मुड़ के आया होगा ऊपर, यहाँ पे होगा डिपोजिशन। तो ये इरोडिंग बैंक होगा, ये डिपोजिशनल बैंक होगा, ठीक है ना। तो जो इरोडिंग बैंक होगा वहाँ से मलबा कटेगा, बहेगा, है ना, और वहाँ पे एक, एक लाइट कलर का स्लोप बन जाएगा तली पे। उस ला, लाइट कलर का जो लाइट, लाइट स्लोप होगा जो है, जिसका कोण कम होगा, ढाल कम होगा, उसे हम लोग बोलेंगे Pool. तो Pool जो होता है वो इरोड जो है इरोजनल लैंडफॉर्म होता है किसी भी चैनल का। और जो Pool होगा उस वो ठीक आगे जाके यहाँ पे मलबा को जमा कर देगा, है ना। अब जब यहाँ पे मलबा जमा कर देगा तो यहाँ पे अचानक से तेज़ ढाल का निर्माण हो जाएगा, है ना। तो जो ये तेज़ ढाल का निर्माण होगा उस तेज़ ढाल को हम लोग बोलेंगे Riffle, राइफल या Riffle. तो जो Pool होता है वो इरोजनल लैंडफॉर्म होता है, कम ढाल वाला, और राइफल होता है वो वो होता है तेज़ ढाल वाला डिपोजिशनल लैंडफॉर्म। तो दो प्रकार के लैंडफॉर्म का निर्माण होता है, एक Pool और एक राइफल। ये दो वर्ड को हमेशा आप याद रखना, ठीक है ना। और बाकी ये पॉइंट बार डिपॉजिट होता है जो Pool के अपोजिट वाला जो होता है बैंक, है ना, इरोडिंग बैंक के ठीक सामने जो बैंक होता है उसे बोलते हैं पॉइंट बार डिपॉजिट या डिपोजिशनल बैंक। तो ये चीज़ें हो गई Pool और राइफल, दो प्रकार की टोपोग्राफी है जो Channel Bed Topography होती है। इसमें Pool तो लिखा है लेकिन राइफल नहीं लिखा है, R I double F E, ठीक है ना, एल। तो ये आप जान लेना। बाकी इसमें आप डिज़ाइन देख सकते हैं, आप देखेंगे ये हाइज एंड लोज, जो गोला है ये हाइज है, जो ट्रायंगल है, जो गोला है वो लो है, जो ट्रायंगल है वो हाइज है।
ये मतलब आप देखेंगे ये जो है लोज है, Pool, यहाँ पे कम ढाल वाली गहरी जगह है क्योंकि यहाँ पे इरोजन हो रहा है, और यहाँ पे ये हाइज है ट्रायंगल क्योंकि यहाँ पे डिपोजिशन हो रहा है। तो जब डिपोजिशन जहाँ पे होगा, इस इस Pool का डिपोजिशन आगे हो गया, तो डिपोजिशन जब होगा तो खड़े ढाल वाले का निर्माण होगा, क्योंकि इधर डिपोजिशन हो गया, आगे खड़ा ढाल का निर्माण हो गया, तो ये राइफल हो जाएगा जो जो ज़्यादा ढाल वाला होगा, और जब Pool होगा वो मंद ढाल वाला होगा। तो ये दो चीज़ें समझने वाली हैं, इससे क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है ना, Pool और राइफल से। तो ये हो गया Channel Bed Topography. अब बात करते हैं Channel Types & Pattern, किस प्रकार का चैनल का टाइप है और चैनल का पैटर्न है। दो प्रकार का जो है डिवाइडेशन किया गया है, लो ग्रेडियंट और हाई ग्रेडियंट। या तो कम ढाल वाला अगर चैनल है, मान लो मैदानी क्षेत्र में कोई चैनल बह रहा है तो किस प्रकार का चैनल में जो है जो है टाइप बनेगा। और अगर हाई ग्रेडियंट है, अगर पहाड़ी क्षेत्र से कोई चैनल आ रहा है, कोई जलधारा, तो उसमें किस प्रकार की डिज़ाइन बनेगी। अगर लो ग्रेडियंट है, मैदानी क्षेत्र में कोई चैनल है, तो या तो स्ट्रेट चैनल होगी, सीधी चैनल होगी ना, एकदम सीधी होगी, उसमें कोई मिएंडर नहीं होगा, ऐसा बहुत कम देखने को मिलता है। दूसरा है मिएंडर, या तो विसर्पित चैनल होगी, जैसा हम लोग बाकी चैनल के उदाहरण दे रहे हैं, चैनल जो है सांप की तरह बह के आ रही है, तो दो प्रकार का चैनल का टाइप हो गया है ना, या पैटर्न। और तीसरा है ब्रेडेड, इसको बोलते हैं गुम्फित नदी। अभी फोटो दिखाएंगे आपके सामने, क्लियर हो जाएगी। गुम्फित नदी वो नदी होती है जब नदी बह के आ रही है और बीच में बहुत सारे डिपोजिशन करके आ रही है नदी, तो क्या होगा कि नदी बह रही होगी, कोई भी धारा या जलधारा बह रही होगी और बीच में आप छोटे-छोटे टापू देखेंगे है जो जहाँ पे जमाव डिपोजिशन हुआ है, तो उसे बोलते हैं गुम्फित नदी, Braided River. Braided River और ग्रेडेड रिवर, ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। Braided River जो मैंने अभी बताया, जब डिपोजिशन होके जो है बीच में छोटे-छोटे टापू बन जाए किसी भी जल जलधारा में। और ग्रेडेड रिवर जो होती है उसका मतलब ये होता है कि जब नदी में ऊर्जा का वितरण समान हो जाए, मतलब नदी अपने एक ऐसे वक्र को प्राप्त कर ले और इस डिज़ाइन को एक आदर्श कोण को प्राप्त कर ले, उसे बोलते हैं ग्रेडेड रिवर। वो एक अलग चीज़ है। तो Braided River गुम्फित नदी, उसे आप यहाँ पे समझ लीजिए। एक है Anastomosing River होती है। एनास्टोमिंग जो रिवर होती है वो Braided River के तरीके होती है, डिपोजिशन के कारण बीच में छोटे-छोटे टापू बन जाते हैं। लेकिन Braided River और Anastomosing River में अंतर ये होता है कि Braided River के जो बीच में टापू बनते हैं उनकी स्थिति बदलती रहती है। हो सकता है अभी यहाँ पे एक टापू बना है, कल नदी की स्थिति बदल जाए, डिपोजिशन अलग तरीके से हो तो नदी कहीं दूसरी जगह टापू बना दिया और टापू को बाहर ले जाए, तो वो ब्रेडेड हो जाएगी। लेकिन एनास्टोमिंग में क्या होगा कि टापू तो बने हैं लेकिन उनकी, उनकी जो स्थिति है वो वहीं पे परमानेंट है, उन्हें जो है जल्दी से नदी बदलती नहीं है। तो इसे, इसे एनास्टोमिंग या शाखा जलित चैनल जलधारा बोलते हैं। तो ये चार प्रकार के प्रमुख डिवाइडेशन है, ये आप समझ लीजिए।
अब आता हाई ग्रेडियंट में, जब जहाँ पे ज़्यादा ढाल हो तो राइफल बनेगा, पुल बनेगा। राइफल पुल को हम लोग समझ चुके हैं, है ना। जब ढाल एक से दो, एक से दो डिग्री के बीच में हो तो राइफल पुल हो जाएगा। अगर ढाल पाँच डिग्री हो गया तो वही राइफल पुल आपस में करीब आ जाएंगे और वो रैपिड्स का निर्माण करेंगे, ठीक है ना, रैपिड्स का निर्माण करेंगे। और ये रैपिड्स को हम लोग अभी फ्लूइड फ्लूवियल geomorphology में अलग से पढ़ लेंगे जब इरोजनल और डिपोजिशनल लैंडफॉर्म पढ़ेंगे। तीसरा होगा स्टेप पूल्स। स्टेप पूल्स मतलब ज़्यादा ढाल वाला जो Rapid होगा उसे स्टेप पुल बोलेंगे, जब कोण पाँच से बीस डिग्री का होगा। और Cascade या Water Fall, जब करीब बीस से नब्बे डिग्री का जब कोण बन जाएगा तो Water Fall का निर्माण हो जाएगा, ठीक है ना। तो उसे हम लोग बोलेंगे Water Fall या Cascade, है ना, झरना जिसे हम लोग बोलते हैं। तस्वीर देख लीजिए, आपके सामने क्लियर हो जाएगा। ये Rapid की तस्वीर है, नदी ऊपर से बह के आ रही है, आप देखेंगे इस नदी में ये नदी धीरे धीरे नीचे जा रही है और रैपिड्स बना के जा रही है, है ना। कि आप इसके अंदर जब कई बार आपने देखा होगा, आ, सुना होगा, जो पहाड़ी क्षेत्र है वहाँ पे बहुत सारे स्पोर्ट्स होते हैं समुद्र पानी से रिलेटेड, खासकर ऋषिकेश में आपने सुने होंगे बहुत सारे पानी के जो है जो स्पोर्ट्स होते हैं, खेल होते हैं, वो सब रैपिड्स में ही किए जाते हैं। वहाँ पे रैपिड्स का निर्माण होता है और इस प्रकार की नदी बनाती है, एक चैनल बनाती है। तो आपके सामने Rapid का साफ साफ उदाहरण है, जब कोण पाँच से बीस डिग्री के बीच का होता है, ठीक है ना। और ये है आपके सामने एक Braided River का उदाहरण। ये Braided River है, एक नदी थी और उसने इतना जो है डिपोजिशन किया कि बीच में छोटे छोटे टापुओं का निर्माण हो गया, है ना। तो ये हो गई Braided River आपके सामने। और यही Anastomosing River कही जाएगी अगर ये जो इसके जो वो हैं, क्या बोलते हैं, छोटे छोटे जो द्वीप हैं ये ना बदलें, अगर इनकी जो है लोकेशन ना बदले तो ये कहे जाएंगे एनास्टोमिंग, वरना ये Braided River है आपके सामने। और ये Cascade का उदाहरण है झरने का, कि जब स्लोप बीस से नब्बे डिग्री का हो जाए किसी भी नदी का तो वो Cascade का निर्माण करेगा, ये झरने का। ये सारी चीज़ें अभी हम लोग पढ़ लेंगे आगे फ्लूवियल लैंडफॉर्म में। बाकी ये Channel Morphology आपका समाप्त होता है। इससे रिलेटेड कोई भी सवाल है आप जाके हमसे पूछ सकते हैं Twitter पे या कमेंट करके, जैसा भी आपको सही लगे। आपका दिन शुभ हो और यहाँ से ये वीडियो समाप्त होता है। धन्यवाद।